सबसे पहले हम देखते हैं कि बैंक क्या होती है। तो बैंक जो होती है, जिन एक्ट के थ्रू गवर्न होती है, उनमें दो एक्ट है। एक तो आपका बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 और दूसरा आपका RBI एक्ट 1934। तो ये दोनों इम्पॉर्टेंट बैंकिंग एक्ट है जिनसे बैंक गवर्न होती है। तो बैंक क्या होती है इसके बारे में बैंकिंग कंपनीज एक्ट 1949 के अकॉर्डिंग क्या कहा गया है? A bank is a financial institution which accept money from the public for the purpose of lending or investment, repayable on demand or otherwise withdraw withdrawable by cheque, drafts or order. तो इन्होंने कहा कि बैंक क्या है, एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है जो कि पब्लिक से मनी को एक्सेप्ट करती है डिपॉजिट के फॉर्म में, और वो जब दूसरों को या उन्हें पैसे की ज़रूरत होती है तो उन्हें वो एज अ इन्वेस्टमेंट फॉर्म में, क्योंकि बैंक तो पैसे उधार देगी तो उसके लिए इन्वेस्टमेंट हो जाएगा, एसेट्स हो जाएगी, तो एज ए इन्वेस्टमेंट फॉर्म में वो उनको रिपे करती है। और जो डिपॉजिट्स होती हैं उनको जब भी आप डिमांड करेंगे या आप जब भी मांगेंगे चेक के थ्रू, डीडी के थ्रू या आपके ऑर्डर पे किसी भी तरीके से किसी भी फॉर्म में, तो वो उसको आपको रिपे करेगी। यही मेनली बैंक है। तो मेनली क्या हो गया, बैंक एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होती है जो पब्लिक से डिपॉजिट को एक्सेप्ट करती है और उसके बाद उसे लोन के फॉर्म में देती है, जो कि बैंक के लिए इन्वेस्टमेंट होती है। तो एज ए इन्वेस्टमेंट वो लोन प्रोवाइड करती है लोगों को, और जब भी उन्हें ज़रूरत होती है तो वो उसको डिमांड पे पे कर देती है या चेक या डीडी किसी और फॉर्म में भी वो उसको रिपे कर देती है। ये डेफिनेशन बैंकिंग कंपनी की, बैंक की किसने दी थी, बैंकिंग कंपनीज एक्ट 1949 के अकॉर्डिंग है। सो मीन्स क्या हो गया बैंक का कि ये किसके लिए इस्टेब्लिश हो रही है, सिर्फ लेंडिंग एंड बोरोइंग पर्पज़ के लिए एक्सेप्ट करती है डिपॉजिट और लेंड करती है। तो बैंक कैसी होती है, ये प्रॉफिट सीकिंग होती है। ये ऐसी बैंक, बैंक क्या होती है, एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन कैसी है जो कि प्रॉफिट मोटिव से बनाई गई है। तो बैंक का जो फॉर्मेशन होता है वो जॉइंट स्टॉक कंपनी की तरह होता है, और ये किसके लिए बनाई जाती है, प्रॉफिट मोटिव के लिए, ना कि सोशल मोटिव के लिए, राइट। जो कि किसमें डील करती है, मनी और क्रेडिट में डील करती हैं। और अगर हमें दूसरे बारे में बात, दूसरे तरीके से बात करें तो ये कैसा है, एक मीडिएटर की तरह वर्क करती है, किसके बीच में, लेंडर एंड बॉरोअर की तरह। और वो डिपॉजिट एक्सेप्ट कर लेती हैं और जिसको ज़रूरत होती है उनको उसी डिपॉजिट से उधार प्रोवाइड करती हैं। तो वो बीच में क्या हो गई, मीडिएटर, एक से पैसे लेती हैं दूसरे को पैसे देती हैं, जिसको जिस हिसाब से रिक्वायरमेंट होती है। तो ये हमने देखा कि एग्जैक्टली बैंक क्या होती है। अब बात करते हैं commercial banks की। तो बैंक देखिए, जैसे एग्रीकल्चरल बैंक हो गई, commercial bank हो गई, इंडस्ट्रियल बैंक हो गई, आपकी मिसलेनियस बैंक भी होती हैं। तो ये बैंक के अलग अलग फॉर्म होते हैं। तो वहाँ पे हम बात कर रहे हैं commercial banks क्या होती है। Commercial बैंक क्या होती है, accept small deposit of public and convert in it into huge capital, then lend it to borrowers for short term period not more than one year. तो जनरली क्या होता है, commercial bank establish की गई थी इस पर्पज़ से कि वो पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करेंगे और अलग अलग पब्लिक से जब पब्लिक से मतलब थोड़े थोड़े अमाउंट करके उनके पास बहुत सारा डिपॉजिट हो जाता है तो वो डिपॉजिट क्या करती हैं? लैंड करती हैं। जिनको रिक्वायरमेंट होती है उन्हें वो उधार के फॉर्म में मतलब लोन के फॉर्म में प्रोवाइड कर देती हैं। तो जनरली ये कहा गया था कि commercial bank short term period के लिए लोन प्रोवाइड करेंगे, जिनका टेन्योर क्या हो गया? लेस देन वन ईयर होगा, जो कि जनरली आज के टाइम पे बात करें तो ऐसा नहीं है। उसके बाद ये हुआ कि ये डिपॉजिट किस फॉर्म में एक्सेप्ट करती हैं? सेविंग अकाउंट के फॉर्म में एक्सेप्ट करती हैं। तो सेविंग अकाउंट के फॉर्म में उनके पास डिपॉजिट आता है। अब अकाउंट ओपनिंग के कई तरीके होते हैं, जैसे सेविंग अकाउंट हो गया, करंट अकाउंट हो गया, आपका फिक्स डिपॉजिट अकाउंट हो गया, आरडी हो गया। तो अलग अलग अकाउंट ओपनिंग के तरीके हैं जिनके थ्रू डिपॉजिट इनके पास आ जाते हैं। मेनली सेविंग अकाउंट के थ्रू डिपॉजिट आते हैं। फिर ये क्या करती हैं, जो बिजनेस हाउसेज होती हैं उनको उनकी वर्किंग कैपिटल के लिए, वर्किंग कैपिटल मतलब समझ रहे हैं आप, डे टू डे ऑपरेशन को मीट आउट करने के लिए जो फंड की रिक्वायरमेंट होती है दैट इज़ वर्किंग कैपिटल. तो उनके लिए वो लोन प्रोवाइड करती हैं बिजनेस हाउस, कमर्शियल पर्पज है ना बिजनेस के लिए, तो जो भी आपकी वर्किंग कैपिटल की रिक्वायरमेंट है उसके लिए वो आपको क्या प्रोवाइड करती हैं, लोन प्रोवाइड करती हैं। अब अगर हम बात करें कि कौन है commercial banks, तो S B I, P N B, I C I C I, ये सारी कैसी हैं, commercial banks जो इस टाइम लीड कर रही हैं। और अगर हम देखते हैं कि अब इनकी क्लासिफिकेशन की बात कर लेते हैं कि कितने टाइप की commercial banks होती हैं, तो इनको हम दो तरीके से डिवाइड करते हैं, एक तो उनके स्टैट्यूटरी के बेसिस पे और दूसरा ओनरशिप के बेसिस पे। तो on the basis of statutory commercial bank कैसी होती है, दो होती है, एक होती है शेड्यूल्ड बैंक और दूसरी होती है non scheduled bank. Scheduled bank मतलब क्या, जो RBI एक्ट 1934 के अकॉर्डिंग रजिस्टर्ड होती है, जिन पे पूरा RBI, जिनको पूरी तरीके से RBI रेगुलेट करती है। अब सेकेंड यानी शेड्यूल्ड बैंक क्यों कहा गया, क्यों? क्योंकि ये RBI एक्ट 1934 के सेकेंड शेड्यूल में जो चीज़ें लिखी गई, जो नॉर्म्स लिखा गया, उनके अकॉर्डिंग ये बैंक होती है। मीन्स वहाँ पे जो कैपिटल की क्राइटेरिया है या अदर क्राइटेरियाज हैं, उन सबको ये बैंक फॉलो करती हैं और उन नॉर्म्स को फुलफिल करती हैं, इसीलिए इनको कहा जाता है कि ये सेकेंड शेड्यूल के अकॉर्डिंग बैंक है, सेकेंड शेड्यूल में लिस्टेड बैंक है। सो ये सारी बैंक है जो RBI के सेकेंड शेड्यूल को मीट आउट कर रही होती है उनकी रिक्वायरमेंट को, उनको हम शेड्यूल्ड बैंक कह देते हैं। और वो बैंक जो ऐसी नहीं होती हैं उनको हम नॉन शेड्यूल्ड बैंक कहते हैं। नॉन शेड्यूल्ड बैंक कैसे होती हैं, ये RBI के अकॉर्डिंग रजिस्टर नहीं होती हैं और इन पे RBI का पूरी तरीके से कंट्रोल नहीं होता है। ये कैसे बैंक हो गई, जैसे इंडिजीनियस बैंकर हो गए आपके, और आपके साहूकार, और जो छोटे मोटे लोकल banks होती हैं, ये सारी आपकी नॉन शेड्यूल्ड बैंक होती हैं। जो छोटी मोटी banks आपके आसपास में खुली हो, लोकल एरिया में खुली हो सिर्फ, तो वो सारी नॉन शेड्यूल्ड बैंक होती हैं। तो ये RBI से रेगुलेट नहीं होती, इनको सीआरआर वगैरह जो कैश रिजर्व रेशियो मेंटेन करना पड़ता है वो भी RBI के पास मेंटेन नहीं करना होता, क्योंकि वो RBI से डील ही नहीं कर रही होती हैं।
दूसरा हम कहते हैं ओनरशिप के बेसिस की बात करते हैं कि commercial bank establish तो कर गई as a joint stock company, पर ओनरशिप किसके पास है? तो उस बेसिस पे बात करें तो तीन तरीके से होता है। एक तो आपका public sector, then private sector and then foreign bank. अब पब्लिक सेक्टर बैंक्स मतलब आप समझिए कि जैसे आपकी एसबीआई हो गई, पीएनबी हो गई, ओरिएंटल बैंक, यूको बैंक, ये सारी कैसी हैं? पब्लिक सेक्टर बैंक्स हो गई। मतलब जहाँ पे जो स्टेक है, ओनरशिप का stake more than fifty one percent किसके पास है? गवर्नमेंट के पास। ये नेशनलाइज्ड बैंक हो गई। प्राइवेट सेक्टर बैंक कौन सी हो गई? जो प्राइवेटली ओन्ड बैंक है, लाइक आईसीआईसीआई है आपका, एचडीएफसी है, आईडीबीआई, ये सब कैसी बैंक्स हैं? ये प्राइवेटली ओन्ड बैंक है। फॉरेन बैंक की बात करें अगर तो फॉरेन बैंक जैसे सिटी बैंक हो गई, बैंक ऑफ अमेरिका हो गई, एक्सिस बैंक हो गई, ये सब कैसी बैंक्स हो गई? फॉरेन बैंक हो गई, राइट। तो ये हमारे पास जो हमारे कंट्री में है इस टाइम, उनमें से कुछ एग्जाम्पल हम देख रहे हैं। तो यहाँ पे क्या फॉरेन बैंक का मतलब जहाँ पे स्टेक क्या है, फॉरेन फॉरेन मतलब हमारे देश की ओनरशिप नहीं है, ओनरशिप किसी फॉरेन कंट्री की है और वो बैंक हमारे यहाँ ओपन है, हमारे यहाँ अपना फंक्शनिंग कर रही है। फॉरेन बैंक होगी। प्राइवेट मतलब प्राइवेट लोग जो जो गवर्नमेंट के लोग नहीं हैं वो लोग अपना बैंक ओपन करके बैंकिंग काम कर रहे हैं। पर इसका मतलब ये नहीं कि प्राइवेट बैंक की जो ओन जो रेगुलेशन है वो किसी और के हाथ में, रेगुलेशन तो RBI के हाथ में ही है। तो ये पब्लिक प्राइवेट फॉरेन चाहे जो भी हैं वो शेड्यूल्ड बैंक में ही कैटेगरी में आ जाते हैं एक तरीके से, क्योंकि ये RBI के अकॉर्डिंग ही होते हैं, ठीक है, प्राइवेट बैंक वगैरह। तो ये हो गया आपकी ओनरशिप की बात कर लेते हैं। अब हम बात करते हैं फंक्शन की बात। तो commercial banks के प्राइमरी फंक्शन में देखते हैं तो क्या होता है, उनका मेन फंक्शन क्या हो गया, बैंक का डिपॉजिट को एक्सेप्ट करना और लोन को प्रोवाइड करना, राइट। अब लोन को प्रोवाइड करना मतलब टर्म लोन हो गया, ओडी हो गया, सीसी हो गया, कंज्यूमर क्रेडिट हो गया, बिल डिस्काउंटिंग हो गया, ऐसे बहुत टाइप के छोटे मोटे लोन होते हैं जो कौन प्रोवाइड करता है, commercial banks प्रोवाइड करती है। टर्म लोन मतलब क्या हो गया, स्पेसिफिक पीरियड के लिए जब लोन दिया जाता है। ओडी क्या हो गया, ओडी अपने अच्छे कस्टमर्स को प्रोवाइड करती हैं कि अगर आपके करंट अकाउंट में 50 लाख रुपए है और आपको 70 लाख रुपए की ज़रूरत है तो हम 20 लाख का एक्स्ट्रा आपको विड्रॉ करने की फैसिलिटी दे दे रहे हैं। तो ओडी ओवरड्रॉन, तो ओडी की फैसिलिटी, तो वो जो 20 लाख एक्स्ट्रा दिया तो वो किसने दिया, बैंक ने दिया ना, आपके पास तो थे नहीं, तो वो एक तरह लोन हो गया, तो ओडी हो गया। सीसी लोन क्या हो गया, सीसी लोन मतलब आप क्या, जो वर्किंग कैपिटल के लिए प्रोवाइड की जाती है। कौन प्रोवाइड करता है, commercial banks प्रोवाइड करती हैं वर्किंग कैपिटल के लिए। मतलब यहाँ पे क्या हो गया कि जो सिक्योरिटी रखनी पड़ती है वो क्या होता है, स्टॉक स्टेटमेंट होता है। जो कंपनीज होती हैं वो बार बार स्टॉक स्टेटमेंट अपना बैंक को प्रोवाइड करती रहती है कि मेरे डेटर इतने हैं, मेरे पास क्लोजिंग स्टॉक इतना है, और उसमें से वो क्रेडिटर वाले पोर्शन को लेस कर देती हैं। जो अमाउंट आता है उसमें वो बैंक मार्जिन रख के इनका लोन पास कर देती है, तो वो सीसी लोन हो जाता है, राइट। ये रिन्यू होता रहता है टाइम टू टाइम।
तो ये बहुत सारे लोन के टाइप हैं जिनके जिनके तरीके से वो लोन देती है। और क्या प्राइमरी फंक्शन हो गया इनका? क्रेडिट क्रिएशन। तो क्रेडिट को क्रिएट करने की जो पावर होती है <clears throat> वो किसके पास होती है? Commercial banks के पास, सिर्फ और सिर्फ Commercial banks के पास होती है। क्यों? क्योंकि इनके पास डिपॉजिट आता है सेविंग के फॉर्म में और उसके बाद उसी डिपॉजिट से ये क्या देती है? लोन। तो मैंने क्रेडिट क्रिएशन के लिए पहले भी डिस्कस किया है वीडियो में, जहाँ पे मैंने बताया कि प्राइमरी डिपॉजिट और डेरिवेटिव डिपॉजिट। प्राइमरी डिपॉजिट जो हमने अपने सेविंग अकाउंट ओपन करवा के पैसे डिपॉजिट किए, और डेरिवेटिव मतलब जो लोन प्रोवाइड किया तो वो डेरिवेटिव होता है। C R R primary deposit में से सी आर आर का पोर्शन अलग करने के बाद जो रिमेनिंग बचता है वो एज अ डेरिवेटिव डिपॉजिट हम लोन डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो इससे क्या होता है? क्रेडिट क्रिएट होती है। तो ये पावर किसके पास होती है? Commercial banks के पास। ट्रांसफ़र या मोबिलिटी ऑफ फंड्स, फंड्स को ट्रांसफ़र करना है एक सिटी से दूसरी सिटी में, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में, तो ये किसके पास, ये काम कौन करता है, किसका फंक्शन है? Commercial banks का फंक्शन है। Promote the use of cheque, cheque को ज़्यादा यूज़ करें, कैश विड्रॉ करके कैश लेके जाने की जगह आपको जहाँ ले जाना है आप चेक कट करके दीजिए, तो चेक को यूज़ करना ये भी क्या है, इनके प्राइमरी फंक्शन के में ही आता है। Promote national and foreign trade, तो अभी जैसे वैसे तो foreign trade means export import के लिए पर्टिकुलरली बैंक, एग्जिम बैंक को स्टैब्लिश किया गया है, लेकिन स्टिल जितने भी Commercial banks होती हैं उन पर एक डिपार्टमेंट ओपन कर दिया जाता है, जैसे फॉरेक्स डिपार्टमेंट। आप देखेंगे बैंक में जब विजिट करेंगे तो फॉरेक्स डिपार्टमेंट पूछेंगे तो उनका एक छोटा सा डिपार्टमेंट होता है फॉरेक्स डिपार्टमेंट, मतलब फॉरेन एक्सचेंज डिपार्टमेंट। तो ये क्या करता है, फॉरेन ट्रेड को प्रमोट करने के लिए एक्सपोर्ट इंपोर्ट की जो चीज़ें होती हैं उनको करने के लिए वो छोटा सा डिपार्टमेंट ओपन किया रहता है। तो ये नेशनल और फॉरेन ट्रेड को भी, क्योंकि कमर्शियल पर्पज से हैं, तो ये उनको भी प्रमोट करती हैं। तो ये तो इनके प्राइमरी फंक्शन हो गए। इसके अलावा वो सेकेंडरी फंक्शन में भी दो तरीके के फंक्शन परफॉर्म करती हैं। एक तो आपका हो गया एजेंसी फंक्शन। एजेंसी फंक्शन मतलब एज अ एजेंट आप जो काम करें। अब एजेंट क्या करते हैं, जब एजेंट की तरह आप काम करवाते हो तो एजेंट आपसे क्या लेता है, कमीशन लेता है। तो आप उन सारी चीज़ें, वो सारे फंक्शन यहाँ पे आ जाएंगे जिन फंक्शन में आप बैंक को कमीशन देते होंगे। आप जब बैंक के पास जाते होंगे, कुछ काम करवाते हो तो देखते होंगे बैंक उसमें अपना कमीशन जोड़ रही है। तो जिन जिन चीज़ों में वो एज अ कमीशन लेती है वो सारे उनकी एजेंसी फंक्शन में आ जाते हैं। यहाँ पे हम एक दो एग्जाम्पल लेंगे, जैसे डीलिंग इन बुलेंस, मतलब जैसे कि आपका <clears throat> स्टॉक है, जैसे गोल्ड की बुलेंस हैं, मतलब एक फॉर्म जैसे ईट हो गई ना, इससे से बुलेंस, तो उन उनमें डीलिंग कौन करती है, बैंक करती है, Commercial bank करती है, लेकिन उसके लिए वो अपना कमीशन चार्ज करती है और आपके लिए वर्क करती है। इनकम टैक्स सर्विसेज मीन्स वो एज अ कंसल्टेंसी भी आपको देती है, आपका रिटर्न फाइल करना, आपका पेमेंट करना है। अब आप अपना आईटीआर फाइल करें तो डी, अगर आपको पेमेंट करना होता है तो सीधा आपको आपके बैंक से कनेक्ट कर देती है। इवन अगर आप बैंक पे अपने विजिट करेंगे बैंक की साइट से, तो आप वहाँ से भी आईटीआर अपना फाइल कर सकते हैं इनकम टैक्स की साइट पे जाए बिना। आप बैंक की साइट पे जाएंगे, वहाँ से आईटीआर फाइल करना है तो वो आपको खुद ही लिंक कर देगी। तो क्या करवा रही है बैंक? बैंक आपको आईटीआर फ़ाइल करने में हेल्प कर रही है, उसको कंसल्टेंसी दे रही है, उसके पेमेंट में हेल्प कर रही है। तो ये, लेकिन ये सब करती है तो बैंक क्या चार्ज करती है आपसे? कमीशन चार्ज करती है। इसके अलावा भी वो बहुत सारे काम करते हैं, जैसे परचेज करती है सेल एंड सिक्योरिटीज़ का, मतलब परचेज या सेल करती है सिक्योरिटीज़ का, उसमें भी एजेंट का फंक्शन परफॉर्म करती है। डीडी जब आप बनाते हो, डिमांड ड्राफ्ट बनवाते हो, फंड ट्रांसफ़र करती है, तो उसमें भी क्या करते हैं, डीडी आप बनवाएंगे तो कमीशन लेगी वो, तो आपका ये कर, काम कर रही है तो भी वो कमीशन चार्ज करती है। ऐसे बहुत सारे एजेंसी के फंक्शन हैं जिसमें से हम सिर्फ एक दो डील कर रहे हैं। इसके अलावा जनरल यूटिलिटी के फंक्शन जो आपके नॉर्मल यूज़ के लिए आते हैं वो भी वो भी फंक्शन वो परफॉर्म करते हैं, जैसे लॉकर फैसिलिटी। तो लॉकर फैसिलिटी में क्या हो गया कि आपको आपको क्या करना है, आपको अपने जो भी वैल्यूएबल बिलोंगिंग्स हैं उनको आपको बैंक में रखना होता है सेफ्टी पर्पज़ के लिए, तो वो आपको एक छोटी सी प्लेस दे देती है कि जाइए आप वहाँ पे रखिए, जिसे हम लॉकर कहते हैं। उसकी दो कीज़ होगी, एक उनके पास होती है, एक आपके पास होती है। जब दोनों कीज़ लॉकर में लगेंगे तभी वो लॉकर ओपन होता है। उसके लिए वो क्या करती है, आपसे कमीशन नहीं लेती हैं, एक रेंट चार्ज करती हैं, लॉकर रेंट उसे कहते हैं कि आप हमारी बैंक का उतना प्रीमाइसेस का उतना छोटा सा पोर्शन यूज़ कर रहे हैं जिसमें अपनी बिलोंगिंग्स रखते हैं, हम आपको सेफ्टी दे रहे हैं, सो आप मुझे उसके लिए उस जगह के लिए रेंट दीजिए। आप घर घर लेने जाते हो, किसी का घर यूज़ करते हो तो रेंट देते हो ना, गोदाम लेते हो तो रेंट देते हो, तो उसी तरीके से आप बैंक के प्रीमाइसेस का छोटा सा प्लेस यूज़ कर रहे हो तो आप उनको क्या प्रोवाइड करते हो, रेंट, राइट। इसीलिए लॉकर फैसिलिटी को, लॉकर की बात करते हैं तो बैंक और कस्टमर का जो रिलेशन होता है वो लेसर एंड लेसी का रिलेशन हो जाता है, राइट। इसके अलावा पोर्टफोलियो मैनेजर्स होते हैं, शेयर्स वगैरह, डिबेंचर्स वगैरह को कैसे मैनेज करना, कहाँ इन्वेस्टमेंट करना, कैसे करना, ये सब चीज़ें आपकी इसमें आ जाती हैं, राइट। कैसे विड्रॉल करना है, फास्ट एंड ईजी विड्रॉल की जो फैसिलिटीज़ होती है, यूपीआई वगैरह बनाना, ये सब आपको Commercial banks प्रोवाइड करती है। सेकेंड, जैसे एजेंसी फंक्शन में ही आप देखेंगे तो वो आपको मैंने बताया एसआईपी वगैरह आपको देना है, एलआईसी का इंश्योरेंस पेमेंट करना है, कहीं का रेंट देना है, इंश्योरेंस प्रीमियम पे करना है, तो ये सब काम क्या करती है वो बैंक आपका एज ए एजेंट आपका काम करती रहती है। मतलब जो आप खुद जाके नहीं कर सकते वो एज एन एजेंट वो करती रहती है। तो एसआईपी की पेमेंट है वो कर देगी, आपके अकाउंट से एसआईपी कट होती रहेगी। उसके अलावा वो आपको कहीं एलआईसी का प्रीमियम भरना है, आप लिंक कर दीजिए तो वो प्रीमियम के ड्यू डेट पे वो प्रीमियम आपके अकाउंट से कट करके तुरंत भेज देगी, तो वो उसके लिए कमीशन चार्ज करती है। वो सब क्या एजेंसी फंक्शन में आ जाते हैं। और जनरल यूटिलिटी में जैसे ट्रैवलर्स चेक वगैरह भी आते हैं। ट्रैवलर्स चेक मतलब पहले जैसे अभी जैसे वो आपका हो गया ना डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड हो गया, वैसे पहले ट्रैवलर्स चेक होते थे कि आप घूमने जा रहे हैं तो आपको पैसे ले जाके कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, पैसे कैरी करने की नहीं। आप क्या कर सकते हैं कि आप वो चेक, वो जो आपका कार्ड रहेगा ट्रैवलर्स चेक जिसे कार्ड कहते हैं, तो वो कार्ड रहेगा, उसमें आपका उतना अमाउंट डिपॉजिट रहेगा, आप जहाँ पे जाएंगे स्वैप करके अपना अमाउंट मतलब आप आराम से यूज़ करते हैं। जैसे आप लोग गेम जोन में जाके अपना कार्ड बनवा लेते हैं ना, तो एक बार पेमेंट करके वो कार्ड बन गया, उतने अमाउंट तक आप जो भी गेम खेलना चाहते हैं आप स्वैप करते जाइए, गेम खेलते जाते हैं। ऐसे ही ट्रैवलर्स चेक भी था। अब आज के टाइम पर उसका कॉन्सेप्ट कम हो चुका है क्योंकि क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड बहुत ज़्यादा ही यूज़ हो रहे हैं। सो ये सारे हमारे क्या हो गए, सेकेंडरी फंक्शन होंगे और तो जनरल एजेंसी और जनरल और primary function. So I hope आपको सब कुछ क्लियर हुआ होगा कि Commercial banks कैसी होती हैं, क्या उनका नेचर होता है। So wish you all the best, thank you so much.